आज संघ नहीं रहती तो हम कहीं भैंस चरा रहे होते।
आज जो है
उन्होंने ये परिवार की कंपनियाँ चल रही है, पार्टी चल कहाँ रही है?
लोगों ने आंदोलन
किया था तो उस समय आदरणीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने उस समय बाढ़ के अस्थायी समाधान का हम लोग को आश्वासन दिए थे। हम लोग बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था खगड़िया में और उस दिशा में पहल भी नदी जोड़ने की परिकल्पना तभी से आई है।
का ही सदस्यता लिए किसी और पार्टी का भी ले सकते थे पर बीजेपी ही Report देख रहे हैं आप। आज बीजेपी में मिलन समारोह था और खगड़िया के सामाजिक कार्यकर्ता इंजीनियर धर्मेंद्र जी ने आज सम्राट चौधरी के समक्ष बीजेपी की सदस्यता ली है। सबसे पहले तो इनका हम स्वागत करेंगे। सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
बीजेपी का ही सदस्यता क्यों लिए, इसका कारण क्या है?
देखिए, शुरू में संघ विचारधारा से आते हैं, बचपन से जो हम आज संघ नहीं रहती तो हम कहीं भैंस चरा रहे होते। उन्होंने एक संस्कार दिया, सेवा का भाव भरा और उसके कारण हम सेवा के क्षेत्र में इंजीनियरिंग करने के बाद भी नौकरी नहीं ज्वाइन करके हम सेवा के क्षेत्र में आए और खगड़िया के डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे थे। और जो सपना था हमारा, जो बचपन से ही देखते थे कि भारत अखंड हो, भारत आत्मनिर्भर बने और भारत अपने पैरों पर खड़ा हो, जो पहले सोने की चिड़िया कहलाती थी वो वो राम राज की कल्पना, ये हमारा सपना था और वो उस दिशा में अभी काम चल रहा है और उसमें बहुत हद तक सफल हुए हैं। तो और अभी बिहार को भी इसकी ज़रूरत है। बिहार में जो शासन व्यवस्था रही है, इंडस्ट्रिस्ट नहीं आ रहे हैं क्योंकि उन, उन, उनके अंदर भय है। तो हम बिहार में भी एक योगी जैसा शासन हो तभी बिहार में इंडस्ट्रीज है।
अच्छा, पहले आप निर्दलीय से उठते थे, उसके बाद आप बीजेपी का ही सदस्यता लिए, किसी और पार्टी का भी ले सकते थे पर बीजेपी ही क्यों पसंद है?
जी। देखिए, किसी, किसी पार्टी के पास आज के दिन, आज जो है ना, ये परिवार की कंपनियाँ चल रही है, पार्टी चल कहाँ रही है? बीजेपी छोड़ के आप कोई भी बता दीजिए कि जो कम, जो पार्टी चल रही है, जो भी जदयू है तो नीतीश जी हैं, राजद हैं तो लालू जी हैं, आप जो भी कांग्रेस है तो सोनिया जी हैं, तो परिवार की पार्टी है बीजेपी, परिवार की पार्टी। आपको आज से दस दिन पहले क्या अनुमान था कि, कि सम्राट चौधरी जी बिहार के प्रदेश अध्यक्ष बन जाएंगे? किसी को अनुमान नहीं था, लेकिन ये प्रदेश अध्यक्ष बने। किसी को दो हज़ार चौदह से पहले, दो हज़ार दस से भी पहले किसी को अनुमान नहीं था कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र दास, नरेंद्र मोदी जी बनेंगे, लेकिन बने।
अच्छा बी अच्छा बीजेपी के साथ कार्य करके जैसे खगड़िया में बाढ़ की समस्या बहुत ज़्यादा है, तो क्या उस समस्या पे आप रोकथाम लगाइएगा?
उस समय भी काम, जिस समय हम लोगों ने आंदोलन किया था तो उस समय आदरणीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने उस समय बाढ़ के अस्थायी समाधान का हम लोग को आश्वासन दिए थे। हम लोग बहुत बड़ा आंदोलन हुआ था खगड़िया में और उस दिशा में पहल भी नदी जोड़ने की परिकल्पना तभी से आई है।
उस दिशा में पहल हो रही है और ये सरकार आएगी तो निश्चित तौर पर आप कल्पना नहीं करते। अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था, प्राकृतिक खेती, कि हम खाद से विमुक्त हो, खाद से विमुक्त हो और प्राकृतिक खेती करने में स्वास्थ्य से लेके सारे चीज, हैप्पीनेस हो, भारत में हैप्पीनेस हो, पैसा बहुत नहीं हो लेकिन सब चेहरे पर मुस्कान हो, बीमारी से कोई मरे नहीं, तो बहुत बड़े योजना पर काम चल रही है और इन सबसे प्रभावित होकर के नहीं, अब जरूरत है कि इनको सहयोग करने का।
अच्छा, पहले जब वहाँ पे भाजपा की सरकार थी तो वो काफ़ी प्रगति कर रहा था और उसके बाद जब वहाँ पे जंगल राज आ गया तो खगड़िया प्रगति नहीं किया है।
नहीं नहीं, भाजपा नहीं था।
हाँ।
खगड़िया में 2000 में जब अति जाए उन्नीस सौ पंचानवे पंचानवे या उस समय जब जिस समय राम मंदिर का आंदोलन होता उस समय हमारी विधायक एकमात्र बनी थी चंद, चंद्रमुखी जी।
हाँ, तो वही उसी विधायक के बारे में बात कर रहे हैं।
लेकिन उस समय सरकार, उस समय बहुत ही कम संख्या में विधायक जीते,
उस, पर उस उस टाइम वहाँ की प्रगति होना शुरू हुई थी।
शुरू भी थी लेकिन एक बार के बाद तो खत्म हो गया ना, वो, वो, उसके उसके बाद कोई डेवलपमेंट।
हाँ, और उसके बाद से वहाँ कोई प्रगति नहीं हुआ है। तो आपका यही उद्देश्य है कि हम बीजेपी के साथ मिल के, भाजपा के साथ मिल के खगड़िया को एक अच्छा अच्छा बनाएंगे।
खगड़िया को तो सुंदर बनाएंगे, खगड़िया के साथ बिहार को और पूरे देश को। अभी तक हम फैमिली लाइबिलिटीज थी और थी, हम उसमें थे, अब मैं हम पूर्णकालिक समय देने के लिए तैयार है, देश के निर्माण में हम समय देने के लिए तैयार।
अच्छा, खगड़िया के बगल में ही सासाराम पड़ता है, बेगूसराय पड़ता है, पर वो खगड़िया से काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट है वहाँ पे।
वहाँ के वहाँ वहाँ नेता पैदा किया गया, वहाँ के समाज ने नेता पैदा किया, खगड़िया में नेता पैदा नहीं हो पाया। खगड़िया में हमेशा जो वो अमचे चमचे जीते हैं, जिनको पार्टी टिकट दे दिया वो जीते हैं, कोई लीडरशिप क्वालिटी।
तो अगर अब आप बनते हैं तो वहाँ डेवलपमेंट होगा।
हम बनेंगे कि नहीं बनेंगे, लेकिन यदि बीजेपी का कोई भी एक साधारण कार्यकर्ता भी बनेगा वहाँ तो वो डेवलपमेंट करेगा, क्योंकि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जहाँ संगठन का चलता है, किसी एमपी एमएलए का विशेष नहीं चलता है।
मतलब वो जो बोला जाता है कि बीजेपी सबको साथ लेके चलती है, एकजुट लेके चलती है, वही कार्य वहाँ पे आप कीजिएगा।
हाँ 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 हाँ।
तो हमारे साथ इंजीनियर धर्मेंद्र जी थे और इन्होंने जो कुछ भी कहा वो आप सुने, लेकिन अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।